अस्सलाम आलेकूम नाजरीन आप देख रही हैं Health and Fitness Tips and Tricks और मैं हूँ मीरब मुगल तो नाजरीन हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और हमारे वीडियो को एंड तक सरूर देखें तो नाजरीन, आज हम आपको डेट्स यानी खुजूर के फाइदों के बारे में बताने जा रहे हैं तो नाजरीन, चलिए शुरू करते हैं खुजूर एक बेहतरीन फ़ल है और ये आप सुर्णाओ लाहिए वाले वसल्म की मरगूप गिज़ा थी तो चलिए आपको खुजूर के फाइदों के बारे में बताते चलें नमबर एक शदीड गर्मी के आलिम में फोरी तोर पर दवनाई बहाल करने के लिए खुजूर बहुत मुफीद है नमबर दो खुजूर हमें दिल की बिमारियों से बचाती है नमबर तीन खुजूर के दरख्ट की जड़ों को जला कर जखमों पर मरहम की सूरत में लगाने से जखम बहुत जल्द ठीक हो जाते हैं नमबर चार खुजूर का सफुव दान्द के दर्द को खत्म करने के लिए बहुत मुफीद है नमबर पांच खुजूर से नजर की कमजोरी को बड़ी हद तक रोका जा सकता है नमबर चे रात को खुजूर बिगो कर सुबा उसके पानी का इस्तमाल दिल के दोरे यानि हार्ट इटेक या फिर दूसरी बिमारियों के लिए इंतहाई मुफीद है नमबर साथ खुजूर के साथ अनार का पानी मेदे की सोजिश के लिए इंतहाई मुफीद है नमबर आठ खुजूर की मिठास भूग की शिद्द को बड़ी हद तक कम कर देती है नमबर नो खुजूर के साथ खीरा या ककड़ी मिला कर खाने से जिसमानी कमजोरी और दुबलापन दूर होता है नमबर दस खुजूर को दूद में उबाल कर खाना बेहतरीन ताकत देने वाली गिजा है नमबर यारा खुजूर की गुटली या फिर इसकी च्छाल को जला कर इसकी राक सखम पर डालने से खुजूर की गुटली बंद हो जाता है नमबर बारा खुजूर आपको मुक्तलिब विमारियों से बचाने में इंतहाई मददगार है तो नाजवीन ये थी हमारी खुजूर के फवाइद अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें और अगर आप हमारी नए वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल हेल्थ एंड फिटनेस टिप्स एंड ट्रिक्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें आप तक हमारी नए वीडियोस पहुंच जाएंगी ओके नाजवीन अलाहाफिस